हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के डिसीजन से रिलेटेड। सो ये तो सारी चीज़ें हम लोग को रोज़ डेली देखने को यहाँ पे मिल ही जाती है कि सरकार इस सेक्टर के बारे में कुछ बात करे, उस सेक्टर के बारे में बात करे। सेक्टर को बड़ा बनाने में आप सभी लोगों को पता है सरकार का बहुत बड़ा योगदान भी होता है, ठीक है। कुछ सेक्टर तो ऑलरेडी खुद से बड़े यहाँ पे हो चुके हैं, तो वहाँ पे सरकार का कोई रिक्वायरमेंट नहीं होता है। बट कुछ सेक्टर ऐसे हैं जहाँ पे सरकार का परमिशन चाहिए होता है, बिकॉज वो सेक्टर में अगर आप लोगों को कुछ काम करना है तो सरकार की ओर से ही अप्रूवल लेना पड़ता है, ठीक है। तो ऐसे एक सेक्टर की हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं और इस प्रकार की खबरें आपको आने वाले कई समय तक सुनने को और देखने को मिलने वाली, बिकॉज हमारे देश की जीडीपी की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, हमारी कंट्री क्या है, डेवलपिंग कंट्री है, ठीक है। जो कंट्री ऑलरेडी डेवलप हो चुकी है, ठीक है, वहाँ पे हम लोग को इस प्रकार की खबरें देखने को नहीं मिलती, क्योंकि वहाँ पे ऑलरेडी मैक्सिमम चीज़ें हो चुकी है, छोटा मोटा चीज़ें हम लोग को देखने को मिल जाता है। अमेरिका में देखिए दो परसेंट, ढाई परसेंट, तीन परसेंट की जीडीपी देखने को मिल जाती है। हमारे इधर क्यों ग्रोथ इतनी ज़्यादा है? क्योंकि हमारे इधर बहुत सारी काम होना बाकी है। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में अगर हम लोग बात करें दोस्तों, तो काफ़ी अच्छी खबरें लगातार हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड इसलिए इंडिया ये one of the most favourable country हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है इन्वेस्टमेंट करने के लिए। सो यहाँ पे हम लोग कौन से सेक्टर की बात करने वाले, बिजनेस की यहाँ पे बात करने वाले हैं, तो दोस्तों हम यहाँ पे बात करने वाले एयरपोर्ट्स के बारे में। यस, airport की अगर बात करें, हमारे देश में जो airport की संख्या है, जिस प्रकार से हमारा देश जिस मतलब जितने पॉपुलेशन है, जितना बड़ा है, ठीक है, उस हिसाब से देखा गया तो नंबर ऑफ एयरपोर्ट्स काफ़ी कम है। No doubt per capita income भी हमारा काफ़ी लोअर लेवल पे देखने को मिल जाता है as compare to the develop countries, but still हम यहाँ पे कह सकते हैं अभी वो चीज़ें धीमे धीमे करके सुधरती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। अभी भी काफ़ी काम करना यहाँ पे बाकी है, बट येस, इसी से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें 2014 के हिसाब से रिसेंटली सरकार ने एक डेटा पब्लिश किया था कि 2014 में लगभग 74 एयरपोर्ट्स देखने को मिल रहे थे। कितना? 74, जो कि 2024 तक, मतलब 10 साल यहाँ पे हो गए, तो ये 150 प्लस हम लोग को जाते हुए देखने को मिल गए, मतलब मोर देन डबल। 10 साल की अगर हम लोग बात करें, डबल से ज़्यादा एयरपोर्ट्स बनते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। एंड अभी सरकार का जो नेक्स्ट टारगेट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है, वो टारगेट है 2047 में यही नंबर ऑफ airport की संख्या 400 तक लेके यहाँ पे जानी है, 400 तक। सो डेफिनेटली काफ़ी बड़ा टारगेट रखा है। एंड आप देख सकते हैं जो भी टारगेट्स है उनके सरकार के, वो 2047 तक ही हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। ऐसा क्यों? ऑब्वियसली हम लोग 2047 में 100 साल आज़ादी के मना रहे होंगे, तो इसलिए जो भी टारगेट सरकार के यहाँ पे बनते हैं वो हमेशा 2047 को लेकर ही हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। तो तब तक कितना वो बोल रहे हैं, 400। हायर लेवल की बात करें तो 400, लोअर लेवल की एटलीस्ट बात करें तो 350 airport बनाने का टारगेट लेकर सरकार यहाँ पे चल रही है। तो डेफिनेटली इस सेगमेंट की अगर हम लोग बात करें दोस्तों, तो आप जरूर इसको स्टडी कर सकते हो। अगर मैं आपको आर्टिकल भी दिखा दूं, सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करें, aviation सेक्टर की अगर हम लोग बात करें, so India aim to increase the operational airport to 400 by 2047।
बट आप सोचोगे कि वाई ऐसा क्यों करके, तो आप सभी लोगों को पता है भाई हमारे इधर जो डिमांड है डोमेस्टिक एयर पैसेंजर की अगर हम लोग बात करें वो भी पिछले साल मतलब 10 साल की अगर हम लोग बात करें, पास्ट डिकेट्स की बात कर ले तो मोर देन डबल होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। सो इसी चीज़ के चलते हम कह सकते हैं इंडियन एयरलाइंस की भी बात करें सिग्निफिकेंटली वो हम लोग को बढ़ते हुए देखने को मिल रही है। तो ऑब्वियसली इस ट्रैफिक को अगर आप लोगों को प्रॉपरली मैनेज करना है तो आपको नंबर ऑफ airport की संख्या, नंबर ऑफ airline की संख्या बढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि डिमांड लगातार बढ़ते हुए देखने को मिला है। और अगर हमारे इंडिया की बात करें तो third largest domestic aviation market में इंडिया ही हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। ऑब्वियसली नंबर वन नंबर टू पे कौन रहेगा आपको पता ही होगा, अगर नहीं पता तो मैं आगे आपको दिखा दूंगा। सो आप देख सकते हो दोस्तों फिलहाल जो परफॉर्मेंस यहाँ पे चल रहा है ग्रोथ के हिसाब से ईयर ऑन ईयर बेसिस की बात करें 15% ग्रोथ हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है, ठीक है। सो एक काफ़ी हेल्दी ग्रोथ देखने को मिल रही है। एंड उसी के साथ साथ एयर पैसेंजर की अगर हम लोग बात करें फाइनेंशियल ईयर 24 के हिसाब से 37.6 करोड़ इतना नंबर जाते हुए देखने को मिल चुका है। ग्रोथ कितनी है ईयर ऑन ईयर 15% की, ठीक है। तो ये डेटा हम लोग को रिसेंटली यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिला था। एंड अगर हम लोग इंडस्ट्री की अगर बात कर ले तो लगातार बढ़ती हुई देखने को मिल रही है। और तीसरे नंबर पे हम लोग आ जाते हैं डोमेस्टिक aviation सेगमेंट में। नंबर वन पे आपको पता है अमेरिका है एंड टू पे हम लोग को चाइना देखने को मिल जाता है। सो ऑब्वियसली रिसेंटली अगर इसी अभी सितंबर तो जारी है, अगस्त मंथ की अगर हम लोग रिपोर्टिंग की बात करें जो कि डीजीसीए ने यहाँ पे पब्लिश की थी, जहाँ पे उन्होंने बताया था कि अगस्त मंथ में जो डोमेस्टिक एयर ट्रैफिक है वो लगभग साढ़े पाँच परसेंट से भी ज़्यादा बढ़ चुका है, विच इज़ समवेयर अराउंड सवा करोड़ के आसपास। सो इतना लगातार हम लोग को डिमांड बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। सो हम कह सकते हैं इस बिजनेस में काफ़ी अच्छी खासी ग्रोथ हम लोग को लगातार देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो इसी चीज़ को पकड़कर अगर आप कोई शेयर्स को स्टडी करना अगर आप यहाँ पे चाहते हो तो उसी की हम लोग बातचीत करेंगे। ऑब्वियसली कोई रिकमेंडेशन यहाँ पे नहीं होता है, आप सभी लोगों को पता ही है, ठीक है। खरीदना है, बेचना है, होल्ड करना है, एवरेज करना है, भाई आपकी मर्जी, ठीक है। आपके जो financial advisor रहेंगे उनके साथ आप डिस्कस करके जो सही लगता है आप डिसीजन ले सकते हो। तो स्टार्ट करेंगे दोस्तों airport से रिलेटेड। अगर आप लोगों को रुचि है तो airport से रिलेटेड ज़्यादा ऑप्शन भी हमारे मार्केट में अवेलेबल है नहीं, दो ही कंपनियां देखने को मिल जाती है। पहली कंपनी है दोस्तों Adani enterprise. Yes, Adani enterprise की अगर हम लोग बात करेंगे airport से रिलेटेड तो आपको फिलहाल इसी को देखना पड़ेगा। अभी अदानी एंटरप्राइज में तो मल्टीपल बिजनेस आते हैं, airport का बिजनेस भी इन्हीं के अंदर आता है, तो वो एक पॉइंट तो ज़रूर यहाँ पे है। हाँ, बीच में हम लोगों ने एक खबर सुनी थी कि अदानी airport जो अदानी एंटरप्राइज के ही भी अंदर आ जाता है, कि अदानी airport जो ये बिजनेस है likely to be demerge from Adani Enterprise and separately listed in stock market, कब तक, by the end of financial year 26। ऐसी रिपोर्ट के जरिए खबर आई थी, 2023 की रिपोर्ट थी, ठीक है। सो अदानी airport अलग से लिस्ट हो सकता है 26 तक, ऐसा बोला गया था। तब तक के लिए अगर देखा गया तो अगर आपको किसी को स्टडी करना है तो एंटरप्राइज को ही स्टडी करना पड़ेगा। बट जैसे मैंने कहा कि एंटरप्राइज के अंदर तो आप लोगों को काफ़ी बिजनेस मिलेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर का मिल जाएगा जिसमें airport भी है, रोड है, rail, metro, water, data centre, solar manufacturing, agro, defence, सब कुछ आपको देखने को यहाँ पे मिल जाता है। तो ये एक पॉइंट पता होना चाहिए। Same like Reliance industry, Reliance में आपको जियो पसंद है, इंडस्ट्री खरीदना पड़ेगा।
रिटेल पसंद है, इंडस्ट्री का ही शेयर खरीदना पड़ेगा। केमिकल का बिजनेस पसंद है तो भी इंडस्ट्री, मतलब ये एक हम लोगों को डिसएडवांटेज भी ज़रूर देखने को मिल जाता है। वहीं पे अगर अलग-अलग सेग्रीगेशन रहता है तो कंपनी को बेटर वैल्यूएशन भी मिल जाता है। मार्केट कैप की बात करें अदानी एंटरप्राइज की तो सवा तीन लाख करोड़ का मार्केट कैप देखने को मिल जाता है। अपने ही सेगमेंट में आप देख सकते हो नंबर वन पोजीशन पे फिलहाल तो चलती हुई देखने को यहाँ पे मिल जाती है। एंड अगर हम लोग बात करें शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में तो आपको बताइए प्रमोटर तो यहाँ पे आपको ज़्यादा ही देखने को मिलेंगे। अदानी ग्रुप ज़्यादा शेयर्स को डाइल्यूट करना पसंद नहीं करते हैं। 74% अप्रॉक्सीमेटली प्रमोटर है। एफ एस ऑलमोस्ट पौने बारह परसेंट है। डी एस की बात करें छः परसेंट है एंड पब्लिक साढ़े सात परसेंट के होल्डिंग के साथ वर्क यहाँ पे कर रहा है। सो अदानी एंटरप्राइज को आप जरूर स्टडी कर सकते हो, पर याद रखना यहाँ पे एक बट आता है, कौन सा? यस, वही हिंडनबर्ग वाला। तो ये वाला एक पॉइंट आप लोगों को पता है यहाँ पे होना चाहिए। हिंडनबर्ग अदानी ग्रुप के पीछे पड़ा हुआ है, ठीक है। एंड देखा गया तो अदानी जी ने कुछ ना कुछ तो इससे related permanent solution find out यहाँ पे करना चाहिए, ठीक है। इनके ऊपर कुछ तो अगर वो इंटरनेशनल कोर्ट में जाके अगर केस कर देते हैं एंड अगर ये मैटर अगर खत्म हो जाता है तो जाके हम कह सकते हैं कि अदानी ग्रुप कंप्लीटली इन चीज़ों से मुक्त हो जाएगा। एंड अगर वो ऐसा नहीं करते तो डेफिनेटली हिंडनबर्ग बार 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 यहाँ पे क्या करेंगे, ट्वीट यहाँ पे करते रहेंगे, इनको परेशान यहाँ पे करते रहेंगे। तो ये एक दिक्कत हम लोग को ज़रूर अदानी ग्रुप में लगातार देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो ज़रूर देख लेते हैं इससे रिलेटेड आगे वो क्या करते हैं करके, ठीक है। मैटर अभी भी सुप्रीम कोर्ट में जारी है। देन अगर हम लोग बात करें airport को लेकर ही, अगर आपको और किसी स्टॉक को स्टडी करना है तो एक और दूसरा स्टॉक है जो कि G M R airport limited. Yes, नाम में ही सब कुछ यहाँ पे आ जाता है तो आपको अंदाज़ा यहाँ पे आता ही होगा। तो इस कंपनी को भी आप चाहो तो स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। इसकी भी स्टोरी वैसे ही है जी एम आर इंफ्रास्ट्रक्चर की अगर हम लोग बात करें, इसमें भी आप लोगों को बहुत सारे अलग-अलग बिजनेसेस देखने को यहाँ पे, अ, मिल जाते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो company engaged in the development, maintenance and operation of airports. उसी के साथ साथ generation of power, coal mining, exploration activities, highways की बात करें, डेवलपमेंट, मेंटेनेंस, बहुत सारे अलग-अलग चीज़ों में कंपनी काम करती है। ईपीसी में भी हम लोग को इनका योगदान देखने को मिल जाता है। ये भी लाख करोड़ का मार्केट कैप वाली कंपनी जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। एंड, uh, उसी के साथ साथ कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे, 66% हम लोग को प्रमोटर के पास देखने को मिले। अच्छी बात यह है कि प्रमोटर का स्टेक काफ़ी ज़बरदस्त लेवल पे हम लोग को बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है, ठीक है। एफ I S की बात करें 25 का 14 हो गया, डी I S की बात करें तो साढ़े पाँच का सवा तीन हो गया, पब्लिक की बात करें तो सवा नौ से पंद्रह, साढ़े पंद्रह या फिर आप नियर बाय सोलह परसेंट भी यहाँ पे कह सकते हो। सो जे एम आर airport को भी आप चाहो तो स्टडी कर सकते हो। अगेन कह रहा हूँ, ये सिर्फ आपको मैं बता रहा हूँ कौन कौन सी कंपनी से करके, कोई रिकमेंडेशन होता नहीं है। देन अगर आपको airport से रिलेटेड, अभी ये जो airport के नंबर यहाँ पे बढ़ाए जा रहे हैं क्योंकि इसके पीछे का रीज़न भी यही है, जैसे कि अभी आप लोगों को बताया कि डोमेस्टिक एयर पैसेंजर ट्रैफिक लगातार बढ़ रहा है, तो airline वाली कंपनीज को भी आप स्टडी कर सकते हो। अभी airline में देखा गया तो एक ही डिसेंट कंपनी जो कि शेयर बाजार में लिस्टेड है वो है इंडिगो, ठीक है। स्पाइस जेट के साथ भी आप चाहो तो जा सकते हो, बट स्पाइस जेट अलग लेवल पे हम लोग को बार बार फंसते हुए देखने को मिल जाता है। सो इंडिगो को आप देख सकते हो फंडामेंटली काफी स्ट्रॉन्ग है, कंपनी के रिजर्व्स माइनस से प्लस में आते हुए देखने को मिल गए। लॉन्ग टर्म बोरिंग जीरो हो गया, शॉर्ट टर्म बोरिंग अठारह सौ करोड़ का अभी भी देखने को मिल रहा है, साल भर में वो भी खत्म हो सकता है। कैश कंपनी के पास बहुत अच्छी देखने को मिल रही है, साढ़े सोलह करोड़ के आसपास है। मार्केट कैप नियर बाय दो लाख करोड़ के आसपास हो चुका है। पीयर सेगमेंट में देखा गया तो नंबर वन पोजीशन पे यहाँ पे काम कर रहा है, बाकी के तो प्लेयर्स तो आधे तो खत्म यहाँ पे हो गए।
कंपनी जो पहले घाटे में यहाँ पे चलती थी, माइनस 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 में, वो कंपनी अभी प्रॉफिटेबल यहाँ पे हो चुके हैं। सो ग्रोथ वाला सेगमेंट है, वहाँ पे कंपनी अकेले मोनोपोली के साथ यहाँ पे चल रही है। प्रमोटर होल्डिंग 55, एफ आई एस 24, डी I S की बात करें तो रफली 15 एंड पब्लिक 5% के नीचे हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो इंटरग्लोब aviation भी आप अपने रडार के ऊपर रख सकते हो। प्लस उसी के साथ साथ एयर टैक्सी जैसे फ्यूचर ओरिएंटेड बिजनेस में भी कंपनी काम करने की कोशिश यहाँ पे कर रही है। कितना सफल होगी वो तो बाद में पता चल जाएगा। एंड आखिरी कंपनी दोस्तों बी एल एस इंटरनेशनल, आप चाहो तो इसको भी स्टडी यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। जितने airport के नंबर्स यहाँ पे बढ़ेंगे उतना ही ज़्यादा एयर पैसेंजर का ट्रैफिक यहाँ पे बढ़ेगा, उतना ही ज़्यादा वीज़ा से रिलेटेड इनको काम बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। 16,000 करोड़ का एक छोटी सी कंपनी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाती है, ठीक है। देन अगर हम लोग बात करें शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं 71% प्रमोटर है, एफ I S D S यहाँ पे कंबाइनली आठ साढ़े आठ परसेंट के आसपास है, पब्लिक यहाँ पे साढ़े उन्नीस परसेंट के होल्डिंग के साथ वर्क यहाँ पे कर रही है। सो आप चाहो तो इन कंपनीज को स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। ओवरऑल जो वीडियो का कॉन्टेक्स्ट यही था कि हमारे देश में airport की जो संख्या है, ठीक है, वो यहाँ पे लगातार बढ़ते हुए देखने को मिल रही है। 74 से 150 प्लस चली गई एंड सरकार टारगेट लेकर चल रहा है 400 तक इसको लेकर जाने का, बट 2047 की बात हो रही है भाई, ठीक है, 2025 की नहीं, कल के दिन की बात नहीं हो रही। तो ये वाला पॉइंट भी आपको पता होना चाहिए। सो उस कॉन्टेक्स्ट में अगर आप इन चीज़ों को स्टडी करना चाहते हो तो कौन से शेयर्स है वो मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रख दिए हैं। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।